एर शो भी आपको अपने इस्थान पर यहीं बैठ कर देखना है माननी प्रधान मंत्री महोदय अपने उद्वोधन के बाद इस मंच से एर शो देखने के लिए उधर जाएंगे लेकिन आप सबको यहीं विवस्तित रूप से बैठे रहना है और जैसे आपने देखा था आप आपने जरता अपनी परिस्तिति को चेंज किया, सेर को घुमाया। तो आप देख पा रहे थे एर शो को एसे ही आपको देखना है अगर आपने यहां से जाने का प्रयतन किया तो सुरक्षा कर्मी और पुलिस कर्मी आपको जाने नहीं देंगे ये पूरे मार्ग को बंद कर दिया जाएगा तो आप अपने इस्थान की सुविधा को भी खोएंगे और उधर भी नहीं जा पाएंगे इसलिए बार-बार आपको मैं इस्मरण करा रही हूँ, करबध प्रार्थना कर रही हूँ, कि आप अपने इस्थान से तब तक नहीं हिलेंगे, जब तक एरशो हो नहीं जाता और अब सांश्टितिक प्रस्तुती प्रारम करें, एक छोटी सी प्रस्तुती, माई कौन करने उधर आप देख रहे हैं स्क्रीन पर, माने ने प्रस्तुत से अनुरोध करूंगी, कि सभी का स्वागत करें, आपकी जोरदार तालियों के साथ भारत माता की भारत माता की भारत माता की बंदे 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 पुर्वांचल एक्सप्रेश वे क्याज के इस लोकारपण कारिक्रम क्याउसर पर पूर्वे उत्तरप्रदेश के विकास को एक नई गती प्रदान करने के लिए जन्पस सुल्तानपूर में उपस्तित दुनिया के सबसे लोकप्रियनेता देश के सश्वी प्रधान मंत्री आदणिये नरेंद्र मोदी जी का मैं आप सभी उत्तरप्रदेश वास्यों की ओर से हिर्दै से स्वागत करता हूँ और इनन्दन करता हूँ मंचपर उपस्तित प्रदेश की माननी राज्यपाल सिमतियानंदी बेन पठेल जी प्रदेश सरकार में मेरे सयोगी मंत्री और जन्पत के प्रभारी मंत्री से चैप्रताब सिंग्जी और जोगी की विकास के राज्य मंत्री से ध्रम बीर प्रजापती जी माननी सांसा स्रीमती मेनका गांधी जी भारती जन्ता पार्टी के प्रदेश की अध्यक्स माननी सी स्वतंदर देव सिंग्जी माननी विधायक सी सीता राम बरमा जी देव मनी दिवेदी जी सूर्यभान सिंग्जी राजेश गौतम जी जिला पंचायत के अध्यक्स स्रीमती उसा सिंग्जी और आज के इस पुर्वांचल एक्सप्रेस वे के इस उद्गाटन कारिकरम में उपस्तित सुल्तानपूर जन्पत के और अन्य आठ स्थानों पर जहां से होकर के पुर्वांचल एक्सप्रेस हुए जा रहा है उपस्तित सभी मान्य जन्प्रतिनिविगाण भाईयो बेनों आप सभी की ओर से मैं देश के सश्वी प्रधान मंत्री जी का हिर्दे से स्वागत और अविनंदन करता हूँ हम सब जानते हैं कि आज से तीन वर्ष पहले पुर्वांचल एक्सप्रेस हुए का सिलान न्यास का कारिकरम संपन हुआ था और तीन वर्ष के अंदर पिछले उन्नीस महिनों से पूरी दुनिया करोना महमारी का सामना कर रही है इस सब के बाबजूद आदने प्रधान मंत्री जी का मार्क दर्शन और पेणा जीवन और जीविका को बचाने के लिए देश के अंदर महमारी के दौरान के गए प्रवंदन और उसी का पेणाम है क्याद पुरवांचल एक्सप्रेस वे उद घाटन आदनिये प्रधान मंत्री जी के करकमलों से भी यहाँ पर संपन होने जा रहा है भाई और बेनों आपने भी देखा होगा कि प्रधान मंत्री जी के पुरवांचल एक्सप्रेस वे में वाई सेना के जिस विसेश बिमान से विया आज यहाँ पर पधा रहे हैं जैसे ही बिमान ने पुरवांचल एक्सप्रेस वे को टच करते वे लेंड किया है वैसे ही पुरवांचल एक्सप्रेस वे कि उत घाटन के साथ आधनिये प्रधान मंत्री जी का आगमन हम सब के बीच में इस सुल्तानपुर जनपत की धर्ती पर हुआ है आज का प्रधान मंत्री जी का आगमन पूर्वी उत्तर प्रधेस के विकास को एक नई उचायों तक पहुँचाने की लिए सामें के जारे प्रियास का ही पेड़ाम है भाईो बेनो के पूर्वी उत्तर प्रधेस जो आजादी के बाद से विकास के पूर्वी उत्तर प्रधेस के उन मापदंडों को पूरा करने में विफल साबित हुआ था उस पूर्वी उत्तर प्रधेस की जिसकी आजादी के बाद से लगाता रुप एक्सा हुई उस पूर्वी उत्तर प्रधेस को बिकास की एक नई जीवन रेखा के रूप में स्तापित करने की जिसामें के जाने वाले प्रियास्त का हिस्सा होगा और इस अवसर पर विकास साड़े चार वर्स के अंदर प्रदेश के अंदर न केवल विकास और इंफ्रास्ट्रक्चर की दिसामें जो नए कारे होये हैं वह हम सब के सामने हैं आज एक ओर पुर्वानचल एक्सप्रेस वेका उद्गाटन हो रहा है दूसरा बुंदेल खंड को भी एक नए एक्सप्रेस वेके साथ जोडने की कारवाई तेजी के साथ आगे बढ़ रही है इसी प्रकार से पस्विमी उत्तर प्रदेश को पूर्वी उत्तर प्रदेश से जोडने के लिए गंगा एक्सप्रेस वेका कार्या कुछी दिनों में प्रारंब होने जा रहा है गोरकपुर लिंक एक्सप्रेस वे और बलिया लिंक एक्सप्रेस वे भी युद दस्तर पर विकास किस नई प्रकरिया का हिस्सा बनने जा रहे हैं और दिगा साथ वर्सों के दोरान प्रदान मंत्रीजे के मार्ग दर्सन में पब्लिक ट्रांस्पोर्ट की बहतरीन सुविधा मेट्रों की सुविधा के साथ प्रदेश के अंदर एक नई सुविधा मेट्रों की प्रदान करने के सामे जहां बड़ा कदम प्रदेश ने बढ़ाया है चार सिटी अब तक मेट्रों की सुविधा से वहाँ पर पब्लिक ट्रांस्पोर्ट की बहतरीन सुविधा प्लब्द कराई रही है अगले मेहने तक कानपूर की मेट्रों की विवस्ता भी जनता के लिए खुल जाएगी और भायों बेनों यही नहीं आज प्रदेश के अंदर एर कनेक्टिविटी के लिए 2017 तक प्रदेश के अंदर लोखन और वारानसी एरपोर्ट ही आम जनमानस की सुविधा के लिए वायु सेवा के साथ जुड़े थे आज प्रदेश के अंदर भारत सरकार की उड़ान योजना का बेतरीन लाब लेते वे नो एरपोर्ट पूरी तरह फंक्सनल हैं जहां पर वायु सेवा प्रदान की जा रही है 11 नए एरपोर्ट पर कारे चलना है ये नए भारत के नए उत्तर प्रदेश की वाद तस्वीर है जो अधनिये प्रदान मंत्री जी को भारत के अंदर भारत को दुनिया की सबसे बड़ी अर्थ विवस्ता की रुप में स्तापित करने का जो संकल्प है उस संकल्प के साथ उत्तर प्रदेश पूरी मजबूती के साथ जुड़ेगा और उस मजबूती के साथ जुड़ने के दिस्थे आज प्रदेश के अंदर प्रदेक छेत्र में चाएवार डेबलमेंट और इंफ्रस्टर्टर का फीड़ हो इजुकेशन और हेल्थ काप छेत्र हो गरीब कल्यानकारी योजनाओं का लाब बिना भेदभाव के हरेख नागरिक तक पहुचाने का हो और चाहे उत्तर प्रदेश के अंदर आस्ता के सम्मान करने का है इन सभी छेत्रों में आज आदनिये प्रदान मंत्री जी के मार्ग दर्शन में उनकी पेणा से उत्तर प्रदेश अगरणी भूमिका के साथ कारे कर रहा है आज जब पुर्वांचल एक्स्प्रेस वे के उत्गाटन कारे करम में पूर्वी उत्तरब्रदेश के इन सभी नागरिकों को प्राप्त हो रहा है मैं एक बार फिर से अधनिय प्रधान मंत्री जी का आप सभी की और से हिर्दै से सागत और अविनंदल करता हूँ और मैं विस्तास बेक्ट करता हूँ के पूर्वी उत्तरब्रदेश के विकास की जीवन रेखा बनेगी यहाँ पर न केवल यातायात की सुगमता की दिस्ते बल्कि विक्ष्वित होने वाले और जोगिक्ट कलस्तर के मात्यम से भी रोजगार की धेर सारी संभावना को आगे बढ़ाने में मदद मिलेगी पुर्वान चल एक्स्प्रेस वे प्राप्त होने के लिए हिर्दे से बधाई देता हो और आदने प्रधान मंत्री जी का हिर्दे से स्वागत और अभिननन करता हो धन्यबाद जैहिन जैजै श्री लाम